हर्याणा के कुरुशेत्र जिलेकी शाहबाद विधान सबा में सीएम योगी जनता को सम्मोधित करें विधान सबा के प्रत्यासे से दुमन सिंग जिला प्रवासे से रागहों लखन पाजे विधान सबा के प्रवासे अभिनास त्रवेदे जिए भारती जनता पार्टी के सभी पदादिकारी कार्ण और इतनी समय के पूर्व सहाबाद विधान सबा छेत्र से चुड़ेवे सभी मेरे मत्दाता बैन और भाईयों कुरू छेत्र दुनिया के अंदर ये पहला छेत्र है जो युग्द छेत्र होने के साथ साथ धर्म छेत्र बन गया धर्म छेत्र इसले बन गया क्योंकि सत्य धर्म और न्याय के लिए माभारत का युद्ध हुआ था भारत के ग्यान विट्ध्यान की अपूर्णी अच्छती हुई लेकिन कारा उतल जो अन्याय असत्य अर अधर्म के साथ थे वे सक्ते सालीर होने के बाद जो पराजैक कामों उनको देखना पड़ा था ये वही भूमी है जाय अब तुम भूमी वे दुनिया का सक्षे तेजश्वी उपदेश दिया गया और उपदेश किसी और में नहे से त्वारिकानाथ बिन्दावन विहारी लान कृष्न कनयया में इसी धर्ती पर दिया था परित्राणाय साधो नाम बिना साय चकुस्क्रताम सज्जनों का संग्रक्षण करने के लिए और दुर्जनों को राम नाम सत्य है के मार्ग पर भेजने के लिए ही प्रभु का बार बार अवतरन होता है और बैन और भाईयों लोग तंत्र में जनता भी उस जनारदन के रूप में अपना अधरिबात प्रफ्यासियों को देती है पार्टियों को देती है और इसी बात का वान करने के लिए मैं आपके पीछा जाया हूँ मैं देख रहा था जब मैं मन्च पे मैं अपनी बात को कहने के लिए आया मैं बैठा था नवीन जी बोल लए थे सुबास कलसाना जी अपनी बात को रख रहे थे लेकिन बीच बीच में जैस्रिर्राम के नारे भी लग रहे थे पैनर भाईयों कौन ऐसा भारती होगा जो युद्धिया में 22 जनवर इंगो हजार 24 को जब देश के सुष्टी प्रणान मंत्री से नरेंद्र मोदी जी के करकमनों से प्रणुस्री राम लबा अपनी पावन जनवर भूई में बिराजमान हो रहे थे कौन ऐसा भारती होगा जिसकी आँखों में खुस्यों के आंसु न रहे हो कौन ऐसा भारती होगा जिसने अपने घर में भीपन जलाए हो अगर सच्चा भारती था उसने खुसिया मनाई थी वीपावली का इसास कराया था दुनिया को अयोत्या में पांसो वर्सों के उस कलंग को धो करके राम लला का फिर से बिराजमान होना दुनिया की सोसी पीड़ी दमित सवी जातियों के लिएक संदेश था और उसंदेश था कि हर हाल में हर हाल में अगर भारत में पांसो वर्सों के बाद राम लला का बिराजमान हो सकता है अगर दुनिया की वे सबी पाकते एक जुट होकर के जो दमित हैं पीडित हैं अन्यारत के अचार का सिकार होई हैं वे भी एक जुट हो करके कारे करेंगे तो उन्हें भी अवस्य सफलता प्राप्त होगी बैनोर भायों इस संदेश भारत से गया लेकिन इस भारत का इस संदेश आखिर हम सब को क्या कह रहा है अयोध्या में सफलता का राज क्या है सफलता का राज भरत की नयाइपालिका की टाकत भी है और साथ साथ दवलिंजन सरकार की टाकत का एसास भी है अप्तर ब्रेश में दवलिंजन सरकार 2014 में प्रणान मंत्री मोधी जी का देश की सत्ता को अपने हाथ में लेना देश की जनता जनारदन ने मोदी जी पर विश्वास किया उन्हें देश का प्रधान मत्री बनाया 2017 में मोदी जी के आव वहां पर तर्पदेश में सरकार बने मातर दो वर्स में थोा plac 2 पैंन व्हीं जो काम 500 वर्सों में ने हो पाया जो कार a revelation 65 वर्सों में ले ने कर पाई सा भारती जनता पार्टी की डबलिंजन सर्कार मात्र दो वर्स में करके देखाया किस्वस्या समाधहां कर दिया है आज अयोध्या में गुलामी का कोई धाचा नहीं आज अयोध्या दुनिया की सुन्दर तम नग्री की रूप में स्थाफित हो रहा है आज अयोध्या एक नया अशास करा रही है पिकास की, शुरक्षा की, संब्रिदी की और रामलला का आस्रिवाद हम सब को प्राप्त पुरा है पेनोर भाईयों डबल इंजन सरकार की ताकत क्या होती है अयोध्या इसका उधारण है और जमो कस्मीर में आतंगबाद की प्रतीक बन चुकी धरा 370 का हटना उसका तफन हो जाना ये उसका उधारण है और इसलिए मैं आज आप सब का अवहान करने के लिए हूँ हर्याना ने 10 वर्स के अंदर 10 वर्स के अंदर हर्याना ने डबल इंजन सरकार के नितृत्त में कार्य को होते वे एक अंजाम तक पहुंशते वे देखा है हाईवे का मिर्माण रेलवे की प्रकती नेने फ्लाई ओपर और रोड ओबर प्रिजेट बनना नेने अध्योग अध्योगिक छेत्र का विक्सित होना युवाओं को बिना खर्ची और बिना पर्ची के नौकरी और रोजगार की सुद्धा अप्लब्दों हो जाना और डवालिंजन सरकार तो उन महिसा सुर और चंड और मुंड के लिए जगत जन्नी मा भगवती ही है जो नसे के कारूबार में लिप्त है पैन और भाईयो इन नसे के जो कारूबारी है जो देश को निगल जाना चाते है युवाओं की जवानी को छीन रहे है ये आज के चंड और मुंड है ये महसा सुर है और इसलिए मैं आपका एसास कराने के लिए आया हो हरी अड़ा इसके दो और दहें हरी भूमी अन्य दाता किसानों की परिस्त्रम का की पावन भूमी है लेकिन हरी आना भी है कि इस तर को बार बार बुलाने का है हरी का मतलब स्री कृष्ण से है स्री विष्ण से है स्री राम से है राम को बार बार इस धर्टी में बुलाने के लिए इसका नाम हरी आना हो गया है कि हरी बार बार आना यहां पर यानि जो अग्देश 5200 वर्स पहले कृच्छेत्र की भूमी में भगवान स्री कृष्ण ने दिया था उसके लिए हमारे बुरवजों ने इसका नाम हरी आना लिखा यानि हरी आना हरी बार बार आना उत्देश देने के लिए जब जब अत्याचार होंगे जब जब यह माफिया फ़लेंगे फुलेंगे इनको फिर से उनमूलन करने के लिए बार बार आना वे दवलिंजन के सरकार हरी के ही उस संदेश को लेकर के आपके पास आई है वेन और भाईयों ये ड्रग माफिया हो या खना माफिया ये भू माफिया हो या पसू माफिया ये संदेश के आपरात में संदेश को माफिया हो या कोई भी माफिया माफिया ये समाज के लिए समाज के विकास का सबसे बड़ी बादा है वह विकास में बादा है खेन और खिलाडियों की प्रगति में बादा है युवाओं के रोजगार में बाधा है वह बेपियों की सुरक्सा में भी बाधा है और इसलिए मैं आप सब को कहने के लिए आया हूँ भारती जन्ता पार्टी की डबल इंजन सरकार ने हर्याणा के अंदर प्रदानवंत्री मोदी जी के मार्ग दर्सन में पूरे हर्याणा के अंदर स्री मनुहलाद खटर जी के नित्रित्व में पहले और आज से नायप सिंग सेनी जी के नित्रित्व में विकास, सुरक्सा और सुसासन की एक नियों को मजबुती के साथ आगे बढ़ाने का काम किया आज उसका एसास हर्याना में देखने को मिलता है यहां विरासत भी है तो विकास भी है कुरुचेत्र का जो विकास हो रहा है वह हम सब के सामने है और मैं तो आप का हिरने से धन्य बात करूँगा कि लोग सबाच चुना में तमाम अफ़वा के बापजूद कॉंग्रेस के दोरा आम अप्वी पार्टी के दोरा तमाम अफ़वा पहलाई जा रही थी उस अफ़वा के बापजूद आप सबने भार्टी जन्ता पार्टी पर विस्वास किया प्रणान मंत्री मोदी जी पर विस्वास किया और अपने लोग प्रीय सांसत के रूप में असी नवीन जिंदल जी को कुरुचेतर लोग सबाच सीफ में फिर से सायां से सांसत चुनकर के भी जा बेनर हरियो अच्छा जन्त प्रतिनी दी जन्ता को जनारदन मान करके उनकी सिवा करता है नमीन जी और मैं 2004 से 2014 तक लगातार एक साथ सांसत थे मैंने उनकी कारेपद्दती को देखा है भारत के आनमान अर्सान के प्रपीक भारत के दिरंगे को हर परिवार अपने घर में लगा सकता है और इस प्रतीक को अपने पास भी सिंबॉलिक लगा सकता है इस लड़ाई को उसी नवीन जिंदल जीने सुप्रीम पूर्ट तक लड़कर के फैसला करवाया था उनके इस तर पर के जाने वाले तमाम कार्य कई स्पोर्ट के ले कई स्वास्ते के ले कई सिक्सा के ले कई रोजगार के ले कई इसके development के लिए यह एकसास कराता है कि हर जन प्रतिनी भी अगर इसना ही जागलुक होकर के कारे करने लग जाएगा तो बैन और भाईयों नौजवानों को एक नई मंजिल मिलेगी आगे वढ़ने के लिए और उनका सयोग देने के लिए उसी तज़ पर एक इमांदार, कर्मट विधायक भी आपके पास होना चाहिए और इसके लिए भारतिये चन्ता पार्टी ने सहाबाद विधान सहाबाद छेतर में सुई सुवास कलसाना को अपना प्रत्यासी बना करके आपके बीश उता रहा है बैनार भाजियों सुवासी पेसे से एक सिक्स्तक है एक कॉलेज में लिक्चरर है पड़े लिखे है सज्जन है सिक्सदा के महत्व को जानते है नसा नास का कारण है ये भी जानते है खेल और खिलाडियों के महत्व को समझते है बिकास कैसे होना है जब ये दोनों डवल इंजन मिल करके हर्याना की डवल इंजन की सरकार और केंद्र की सरकार मिल करके कारे करेगे तब अभिकास आपकी द्वार तक पहुचेगा तब सड़क बनेगी तब विजली आएगी तब पानी मिलेगा तब और जो कि छेत्र विख्षित होंगे तब सरकारी छेत्र में और निजी छेत्र में रोजगार मिलेगा इसके लिए डवल इंजन की सरकार होनी बहुत आउस्से है बैन और भाईयों यहाँ पर आप जो हमारे इस जन्पत के प्रवासी प्रवारी के रुप में रागों लखनपाल और प्रवासी प्रवारी बिदान सवा से अभी नास्त्र वे दीजिए यह दोनों अत्तर प्रदेश में सांसद और विधायक के रुप में काम कर चुके हैं अत्तर प्रदेश के अंदर 2017 के पहले कैसी सरकार थी आपको एसास होगा हर दूसरे तिसे दिन दंगे होते थे गुंडागरती चरम पर थी बेटी सुरक्षित नहीं थी ब्यापारी का कोई सम्मान नहीं रह गया था नवज़मान को नौकरी नहीं मिलती थी आज आप जाके देखें यूपी के अंदर जितने बड़े माफिया थे गुंडे थे इस अब गुंडे और माफिया या तो जेल में है या राम नाम सत्य है की यात्रा में जा चुके हैं आज उत्तर प्रदेश में कोई दंगा नहीं होता है साड़े साथ वर्स में कोई दंगा यूपी के अंदर नहीं हुआ और बैन और भायों दवलिंजन की सरकार में डिकास कैसे होता है एक्सप्रेस आईवे इंटरनेशनल कनेक्टिविटी इंटर स्टेट कनेक्टिविटी नहीं ने और जोगी छेत्र विक्षित हो रहे हैं लाखों करोड़ पे का निवेस हो रहा है लगभग साथ लाख नौजवानों को वां सरकारी नौकरी दी जा चुकी है दो करोड़ युवाओं तो अब तक वहां पे निजी छेत्र में वे लिवेस में रोजकार के साथ जोड़ा जा चुका है और डबल इंजन की सरकार का असास अयुद्या में राम जनम भोई में भव्य मंदिर के निर्मार के मात्यम से देखा जा सकता है कासी में कासी बिश्वनाद धाम के मात्यम से दिखा जा सकता है प्रियाग रात में दिद्ध्य और भब्यकुम्ब के मात्यम से दिखा जा सकता है आज कोई वहाँ पर भारत बिरोधी गजविदियों में किसी समाज विरोधी कजवदियों में लिप्ट तत्थ फिर उठा करके नहीं चन सकता क्योंकि से एसास है डबल इंजन की भाजपा की सरकार है यह सुरक्सा हर बेटी हर बहन को सुरक्सा देना जानती है हर प्यापारी का सम्मान करना जानती है समाज मैं सच्चन सच्च के संग्षण के लिए कारे करना जानती है और दुरुजनों से ठीक सी निपटनी के लिए भी जानी जाती है और इसलिए आपका अशास ऐसान कराने के लिए मैं आरा कि भین और बाज्जन यह डबल इंजन की सरकार की ताकत है और इसलिए आप सबसे मेरी अपील है आज चनाव परचार का अन्तिम दिन है आज सार्दिय नौरात्री ही आज से प्रारंब हो चुदी है मैं और भायो सार्दिय नौरात्री का सुभारंब की तिधी और तिर्थिया तिधी को तीसरी तिधी को आपको हर्याना के भागय का फैसला करना है और मेरी आप सबसे बीन है ये माफिया को फिर से कभी मताने देना है माफिया फ्रगड़ी को कभी मत बन अपने देना है ये आने वाली पीड़ी के भोष्चे को खराब कर देगा देश के भोस्य में सेन लगाने का कारे करेगा इस माफिया चायवा ड्रग माफिया हो माइनिंग माफिया हो कैटल माफिया हो या किसी भी प्रकार का माफिया इस माफिया को कतई प्रबास्त मत होने करन करिए फर्याना तो खेल और खिलाडियों की धर्पिया है सरवादिक मैडल देज के लिए हर्याना का जवान लेकी आता है और इस अपने रिकॉर्ड को बनाई रखी है एक विक्सित हर्याना के लिए एक धाकड हर्याना के लिए सुवास कलसाना उस्यक है और इसी के लिए कमल चुनाचिन पर 5 अक्तुवर को भारी पहमत से उन्हें विजई बनाने के पील करने के लिए मैं आपके पास आया हूँ सुवास कलसाना को चुनाचिता करके भेजेंगे भेजेंगे दोनों हाथ प्रा करके मुझे आस्वस्त करिये जहां तक आवाद पहुँच रही है मेरे साथ बोलेंगे आपकी आवाद चंडी कड़ तक भी पहुँचनी चाहिए आपकी आवाद दिल्ली और लखनों तक भी पहुँचनी चाहिए इतनी जोर से बोलेंगे भारत माता की भारत माता की भारत माता की